स्वागत है आप सभी का अनकेडमी जहारखंड इस्टेट एक्षिपा ग्याना है इसके बारे में जहारखंड की इतिहाज का पुला सामलोग यहां पर जिक्र करेंगे जहारखंड की जहारखंड की जहारखंड की राजधानी राची की भारत की मत से गुजर्णने वाले अच्छांस जिस्टों कले नाम देते हैं करक रिखा क्या नाम देते हैं करक रिखा 23 अंग लिगरी उत्री अच्छांस भी आप गुलते हैं 23 ऐच्छांत भी आप इसको बूलते हैं तो करक रेखा 23 आप डिगरी इस रहा है इस्तित है अब बात करते हैं कि झारखंड कि इनकिन राजियों से अपनी सीमा लगाता है यह रहा आपका झारखंड यह रहाँ आपका झारखंड यह आप उत्तर में जाएंगे तो विहार है य ये आप दच्षिण में आएंगे तो है उडिशा और ये आप जाएंगे पसिम में तो उत्रप्रदेश है और क्या है छतितर गड़ है यानि कि पांच राजियों से सीमा लगाता है तो जारखन को इस पर्श करने वाले राजियों की संख्या कितनी हो जाती है पांच हो जाती है, पांच हो जाती है, देखे, पूर में पच्छी मंगाल है, यस पूर में पच्छी मंगाल है, पच्छी में उत्तर प्रदेश हैं, यस उत्तर प्रदेश हैं, और क्यों है उत्तर प्रदेश हैं, तो बिहार पाएंगे, बिहार और दच्छी में क्या है, उड फेला हुआ है छोटा नापूर का पठार फेला हुआ है छोटा नापूर के पठार को हम लोग कहते हैं भारत का रूर क्या बोलते हैं यह भारत का सबसे भारत का सरवाधिक भारत का सरवाधिक क्या hai कौन से खनीश संसादल में संपन है यहां पशित्रया निखलता है कोईला है भारत का सरवाधिक खनीश संपन में दमुदर नदी इसको आप बोलते हैं जिसको कहा जाता है वह सुछारी बाग का पठार और एक हो जाता है राची का पठार प्रफिए ना एक हो जाता है राची का वठार हो जाता है तो यहां से आपने इतनी बात खी इसके बाद हम चलते हैं जहार खंड है इसमें आप देखेंगे जो मैं बात कर रहा था राची यह राची है और उपर क्या है यहीं से होकर दामोदर नदी बैती है, यहीं से होकर दामोदर नदी बैती है, जारखंड के सब्दों को यदि हम लोग संविक शेत के रूप में देखें, जारखंड में दो सब्दों निकल कर आते हैं, एक है जार और दूसरा क्या है खंड, जार का मीनिंग होता है जंगल, ज का मतलब होता है ठेप्रिया भुमी जहारखंड का साथ करत क्या बंजाएगा वन इसको आप तभी कर्दी वनांचल भी कहां या कै इसको तसंवे के लिए आपने इसको वनांचल भी कहा है खुटा नाखपूर के बठार में बसा होने काणा प्रदेश भी बोला जाता है क्या बोला जाता है जंगलों का पदेश इसको कहा गया है जार्खंड में एक जंजाती रहे जिसको आप बोलते है क्या पुरुक या पुरुक बोल सकते हैं या फिर ओराव बोल सकते हैं पुरुक या उराव भासा में, जंगल को क्या कहा जाता है, जंगल को कहा जाता है, तोरांग, क्या बोलते हैं, तोरांग बोलते हैं, तो ये भी आपके लिए एक important point हो जाता है, कि तोरांग किसे कहते हैं, तो तोरांग क्या है, पुरुक भासा या उराव भासा का शब्द है, जिसका इनिंग होता है जंगल। जहारखंड में दो जगहे हैं बहुत इंपॉटेंट एक है सिंग भूम। जहारखंड में एक जगह enfermed और एख क्या फैमस हो जाता है क्योंकि भारत शुरवात होती है कभी है कभी है डिसमबर 1992 में हाथी परियोजना की शुरुआथ के शुरूब के लिए से होती है अच्छा सिंग भूहुम का नाम और वार आता है कब आता है जब एक आंदूलन चलता है वन बचाओ अंदुलन या फिर ऐसे बो सकते हैं जंगल बचाओ अंदुलन क्या बोलेंगे जंगल बचाओ अंदुलन बोलेंगे तब इसका नाम आता है जंगल बचाओ अंदुलन किस ने किया आदिवासियों ने किया ये जहारखण में आदिवासियों के तो जंगल है उसके सरच्छन के लिए उसके समवर्धन के लिए यह अनुर्ण चलाया गया जिसमें कि महत्पूर भूमिका निवाती है कौन वास्पी देवी और सूर्बणी देवी उसको भी आपको धेनक में जंगल बचाओ अनुर्ण कहां चलाया जाता है तो जारखंड के आदिवासी छिठ्रों में जो जंगल का चेत्र है उसको समवर्धन के लिए उसके बढ़ाllo बचाओंब्चाओं चलाया जाता Do जिसमें की महत्पूर्ब होती है किसकी वास्वी देवी किसकी होती है शूर्मणी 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 देवी किसके बात आपको क्लियर रखती है एक शीज आपको क्लियर हो गई ना इतनी कि ने स्कूल ऑफ माइस करता था यहां पर हुआ करता था इस पूल हुआ करता लेकिन आप आयाइटी धनवाद हो वोकारों में क्या है इस्टील प्लाइंट है यह आपको दियान लखना यह सिंग वूम दूला यह सिंगूम दूला जो कि दो पार्ट वेटा हुआ है इस रिमाद कब होता है तो भरकंड का निर्माण होता है 15 नॉंबर 2000 जारकण किस से अलग होता है और सबी हैं कब कहां पर आप नॉन्बर नॉन्बर बनाए जाते हैं एक नॉन्बर और पंद नॉन्बर कैसे याद रखना है चाउज है ना कैसे याद रखना है चाउज से याद रखना है चाउज से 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 और जारखं का निर्माण होता है बीहार के चला गया disrupt 결गा इसे ही भी किसमें तो बिहार से यह प्रत्रक हो जाता है तो वहां के लोगों में ये निरासा आ जाती है कि जारखंड में बिहार में को तीनी चीज़ बची है क्या बचा है बालू, आलू और लालू अब बालू क्यों बचा है क्यों आपके पता है कि गंगा में मिलने वाली सभी सायग नदियों में मैक्सिम्म सायक नदियां दो हैं कहां मिलती हैं बिहार में आके मूलती है इसलिए बिहार जो है फ्लड एरिया वाला शेतर बन जाता है बिहार में अधिकतर बाढ़ वाला शेतर हो जाता है तो जारखंड के अलग हो जाने से बिहार में इस प्रकार की निरासा आ जाती है अब ह कि यहां पर कोई सरकार टिक्टर काम नहीं कर पाई है राजी कि आज स्थिर्टा के दवाओं में जो जारकंड है तो भारत्रे सरवादिक संसादन से संपन्य राजी लेकिन यह पिस्टे राज्यों में आता है तो इसका में सब्सक्राइब कि नहीं यहां पर क्यों इस सरकार क्नी रहे हैं लेकिन आप देखेंगे मुपंत्री बहुत जल्दी बनने हैं कि रहुत वर्स का तेल्यों पुरा किया इसाल के वह क्योंग है पांस वर्स के यानि की कार्काल क्या जाना और आप यहां पर देखर..! यहां पर भर बार को पनते हैं को तो सबसे पहले आप इसके बारे में ज़ल कि चौदा वर्स बाद यानि कि 2014 में जब विधान सभा चुनाव संपन हुए तो उसके बाद पहली वाल लगातार 5 वर्स तक सरकार रहती है और 2019 तक रहती है यहां की मुख्य जो पार्टियां है उनमें भाच्वा है जारखंड मुक्ती मोर्चा है यहां की मुख्य पार्टिय सबसे पहला मुख्य आप से पूछता है यह आपके जारखंड के जीके का बहुत कुछन हो जाता है कि जारखंड का पहला मुख्य कौन रहा बाबुलाल मरांडी रहे भाजपा सरकार से रहे इनका कारिकाल रहता है 15 नॉम्बर 2,002 का थारा मर्च 2,003 तक रहते हैं और इनकी जो आप पेसकते हैं विधान सबाच छेत रहा वो कौनसा रहा रामगड रहा रामगड से जीत का इलोनी क्या प्या है इन्होंने अपने विधान सबाच पहुंचे हैं और विधान सबाच के पहुंच कर यह भाज मुक्वंती बनाएगा दूसरे मुक्वंती को रूप में आते हैं अर्जुन मुंडा जो किसे जुड़े हुए हैं और यह तीन बार मुक्वंती रहते हैं और इनका कारिकाल आप देखें आठारा मार्ट योयार तीन से लेकर दो मार्ट योयार पांट तक टीन बार यह क्या रहे मुक्तबंती रहे और इनका की विधां सभा रही जीत कर आए हो क्या रहा खर सावन रहा तो अर्जुन मुंडा हो जाते हैं दूसरे हैं न आप यहां पर नम्बरिंग से देखेंगे तो नम्बरिंग में बीसिज में कोई दूसरा भी आता है लेकिन आपको यहाद रखना कि छे कौन-कौन रहे तो पहले हो जाते हैं बाबुलाल मरांडी इसको इसकी ध्यान रखना है तो कि आपका जीगे कोर्शन है जार्खन के प्रसं मुख मंतरी हो जाते हैं पहले मुख मंतरी हो जाते हैं नेक्ट पर देखेगा अरजुन मुझा के बारे मैंने आपको बता दिया मुझा जंजाती कहां पर मिलती है मंदा जंजाती आपको मिलती है कहां पर यह मिलती है आपको ज्राठ्षासी न चप्ति hanya साथ है और यह रहते हैं पहली बारे दू मार्म 200 आ et सब्सक्राइब कर रहते हैं और अगनी बार जब बनते हैं तो 28 अगस्ट 2008 से लेकर अठारा जनुरी 2009 तक रहते हैं और टीसरी बार जब रहते हैं 30 दिसंबर 2009 से लेकर अब इसनुरी 40 गहां से आते हैं जमतारा से यह इनकी जो कि कि है féendra नेन्यों है अब बात आता है कि चान को modo कोड़ा की सिस्की बाता की बाताइती है मथूकोड़ा का समफन किसी पार्टी से नहीं रहा है मतना कि बहुत बड़ी बार राज में मिर्दले का मुक्वंतरी बंजा नकुर बेंगा की वन सितंबर दो जाखका 18- सब्सक्राइब को जाते हैं मुखवंत्री के रूप में ज्हारखण के रूप फिर आते हैं रगुवर्दास और इसको कर लिजे आप फाइव स्टार क्योंकि यही वह विक्ति हैं जो ज्हारखण में पांच वर्च का कारेकाल पूरा करते हैं जो अपना कारेकाल पूरा करते हैं आप जानते हैं मुखवंत्री कारेकाल कितना होता है तो रगुवर्दास जो है एक मात्री ज्हारखण के ऐसे मुखवंत्री जो अपना कारेकाल पूरा करते हैं यानि कि फॉर्च मुखवंत्री के प्रदफर बने रहें और इसके बात जाते हैं जो बर्तमान में भी मुखवंत्री है ज्हारखण मुक्ति मोचछा के हेमन्त सोरेल एक बार मुखवंत्री बनाये गया थे तेरा गुलाई तोज्ञान सिलेकर तेरा कारेकाल पुरा करेंगे यानि कि यह भी पांच वर्स तक लगातार बढ़े रहेंगे जब पहनी बार यह आये थे पर आये थे दमका सीट से चुनाव जीता था और फिर अब जब दूसरी बार आए हैं तो बरहे सीट से चुनाव जीते हैं इस प्रकार से यह हो जाते हैं क्या यह हो जाते हैं जहारखंड के मुक्मंतियों के छह चेहरे आप बहुत ही बेटरीम परीचेश देखेंगे एक मुक उनकर आपको यहां सब्सक्राइब करेंगे और मेरा यूज करेंगे मेरा कूर हो रहे होंगे आपको यहां से मेरे कूर का यूज करके मिलेगा 10% का डिस्काउंट, 20% का डिस्काउंट, 5% का डिस्काउंट, जैसे भी आप क्या करेंगे, जैसे भी आप समय पर इन्रॉल करेंगे, तो thank you so much, सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद, सभी लोग हक्ते मुस्क्राबते हुए बने रहें, ऐसी वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वैल आइकन को प्रस करिए, और मैंसा डूए देंगा, thank you so much, सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं, नेक्ट वीडियो के साथ अब तक के लिए, stay healthy, stay happy, thank you so much, और सभी को मेरा बहुत बहुत जोहाद, सभी को मेरा बहुत बहुत जोहाद झाल